लाइव कर दिया है। नमस्कार, मैं अजय सिंह खर्ब, स्वागत है आपका Testbook SuperCoaching पर। तो आइए साथियों, आप सभी आ चुके हैं, तो आज की क्लास की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले आप लोग मुझे कमेंट करके यह बताएँ कि हमारी जो पृथ्वी है उस पर कितने प्रतिशत पानी है। दूसरा प्रश्न आप सब मुझे यह बताएँ कि जो हमारी पृथ्वी है इस पर कितने महाद्वीप हैं। तीसरा प्रश्न आप सब मुझे यह बताएँ कि हमारा देश भारत जो है उसमें अभी सुबह के कितने बज चुके हैं, यानी कितना समय अभी हो चुका है। 11 बज चुके हैं। और 11 बजे हमारी कौन सी क्लास शुरू होती है बेटा? सीडीपी की क्लास शुरू होती है ना। और मैं लाइव आ चुका हूं। तो चलिए अपनी आज की क्लास की शुरुआत करते हैं और मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब साथी एक बार क्लास को लाइक कर दिए होंगे। जिस भी साथी ने अभी तक क्लास को लाइक नहीं किया है, जल्दी से बेटा इस क्लास को लाइक कर दें ताकि हम लोग अपनी क्लास की शुरुआत कर पाएं, अपनी क्लास को आगे बढ़ा सकें। डॉक्टर इशाक अली, मोनिका यादव, सुनीता, पूजा, सोनी, मोहम्मद शाहिद, सभी का बहुत बहुत स्वागत है। ज्ञान, शिल्पी, प्रमिला, राखी, प्राची, सिंधु, नाहिदा, आशुतोष, दीशु। आज थोड़ा जुकाम हो गया है मुझे, तो मैं बहुत ज़्यादा तेज तो नहीं बोल पाऊंगा आप लोगों के साथ, तो आप लोग हर एक प्रश्न को ध्यान से सुनिएगा, समझिएगा। चलिए बेटा क्लास की शुरुआत करते हैं और पहला प्रश्न आप सभी की स्क्रीन पर लेकर आते हैं। शाहीन, परवीन, दिव्या, प्राची। अच्छा, कुछ बच्चे कह रहे हैं कि सर हमने क्लास को लाइक कर दिया है, तो बेटा जिसने क्लास को लाइक कर दिया है आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जिसने लाइक नहीं किया है वो भी लाइक कर देंगे जल्दी से, ठीक है। चलिए, लाइक करने के बाद में पहला प्रश्न हम सबकी स्क्रीन पर आता है। पहला प्रश्न हमसे कहता क्या है, ध्यान से देखना। ये कहता है कि निम्नलिखित में से कौन सा आधारभूत सहायता। अब ये आधारभूत सहायता की यहां पर हम लोगों से बात की गई है, तो यहीं से आप लोग समझ गए होंगे कि वो ये दिखाना चाहता है कि जहां पर बच्चा किसी कार्य को खुद से नहीं कर पाएगा वहां पर हम उसकी सहायता करेंगे। इंग्लिश में आप लोग इसे स्कैफोल्डिंग के नाम से जानते हैं, है ना। समस्या का समाधान जल्दी देने के लिए पुरस्कार देना नहीं बेटा, यहां पर जहां बच्चे को दिक्कत आती है वहां पर आप सहायता करते हैं बच्चे की। तो राइट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर सी रहता है। आधा हल आप लोगों के द्वारा खुद से कर दिया जाता है। तो आपके पेपर में पाड़, मचान, ठीक है, यह सब आपको देखने को मिलता है, जिसके लिए वो स्कैफोल्डिंग होता है कि जो कार्य बच्चा खुद से ना कर पाए वहां पर शिक्षक की ओर से बच्चे की सहायता कर देना। अगला प्रश्न हमारी स्क्रीन पर आता है, तो आप उसमें यह पाते हैं, आपको कहा गया आपकी कक्षा में सीखने की विविध शैलियों वाले बच्चे हैं, यानी कि आपकी जो क्लास है उसमें जो बच्चे बैठे हैं वो अलग-अलग तरीके से सीखते हैं। सीखने की विविध शैलियां, इसका मतलब क्या है कि बच्चे को जब आप सिखाओगे तो वो अलग-अलग ढंग से, अलग-अलग तरीकों से सीखते हैं। उनका आकलन करने के लिए आप उन्हें, आप बच्चों का आकलन करोगे, आ? तो आकलन करने के लिए आप क्या करेंगे? जब बच्चे सीखते अलग-अलग तरीके से हैं तो आपका प्रयास ये होना चाहिए कि आप उनका आकलन भी अलग-अलग तरीके से ही कर रहे होंगे। तो राइट आंसर हम यहां पर क्या लेकर चल सकते हैं कि विविध प्रकार के कार्य देंगे, अलग-अलग तरह के कार्य देंगे और उन बच्चों का यहां पर आप टेस्ट लेंगे, परीक्षण लेंगे, असेसमेंट करेंगे। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही होता है। पेपर में आप लोगों से एक प्रश्न पूछा जाता है कि जो बहुभाषिकता, मल्टीलिंगुअलिज्म हम लोगों को देखने को मिलता है, ये हमारे लिए रिसोर्स होता है या हमारे लिए प्रॉब्लम होता है। तो जब भी हम लोगों को बहुभाषिकता देखने को मिलती है, हमारी क्लास के अंदर जो बच्चे मौजूद हैं, ठीक है, वो सभी बच्चे, जो बच्चे हमारी क्लास में मौजूद हैं, वो सभी बच्चे अगर अलग अलग भाषाओं को बोलते हैं तो हमारे लिए वो एक रिसोर्स होता है, संसाधन होता है। प्रश्न नंबर तीन हमारी स्क्रीन पर आता है तो बेटा आप उसमें पाते हैं कि आजकल बच्चों की गलत धारणाओं को वैकल्पिक धारणाएँ कहने की एक प्रवृत्ति है, इसे कहा जा सकता है। क्या इसे हम लोग कह सकते हैं? बताएँ आप सभी कमेंट करके जल्दी से। शायका, इशाक, आशुतोष, प्रिया, शाहिद, डिम्पल, गौरव, बेटा सभी जवाब दें इस बेहतरीन से प्रश्न का। सौरभ, निक्की, सुनीता यादव कि सर हम यह इसका आंसर करेंगे। लक्ष्मी, शशि, शाजिया, ओम प्रकाश, अरविंद कुमार, शिल्पी, बहुत सही, बहुत सही आंसर बेटा हमारा इसका बनेगा ऑप्शन नंबर बी एकदम सही। प्रश्न नंबर चार हमारी स्क्रीन पे आता है, वो हमसे कहता है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक माध्यमिक विद्यालय की कक्षा मिडिल स्कूल क्लासरूम को लेकर के टीचर का बेस्ट रोल डिस्क्राइब कर रहा है। टीचर का बेस्ट रोल बहुपरिप्रेक्ष्य को निरुत्साहित निरुत्साहित नहीं करना होता है। व्याख्यान देने के लिए पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन का प्रयोग आप लोग कर सकते हो, जैसे कि मैं यहां पर इस्तेमाल करता हूं पीपीटी का। लेकिन यहां पर कहा गया है शिक्षक की भूमिका का सर्वोत्तम, शिक्षक की भूमिका जो होती है सिर्फ पावर पॉइंट का इस्तेमाल करना नहीं होता है। हाँ, प्रथम स्थान बच्चे प्राप्त कर सके इसलिए बच्चों में प्रतिस्पर्धा को बढ़ावा देना नहीं होता है। टीचर का प्रथम प्रयास, टीचर की ओर से प्रथम उसकी भूमिका जो बनती है वो बनती है बच्चों को बेहतर बनाने के लिए आपस में उनके डिस्कशंस करवाना, ठीक है, चर्चाओं के अवसर बच्चों को उपलब्ध करवाना। ऑप्शन नंबर सी हमारा इसका बिल्कुल सही बनता है। प्रश्न नंबर अगला हमारी स्क्रीन पर आता है तो आप उसमें ये पाते हैं कि आपको ये कहा गया अभिप्रेरणा और अधिगम के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। आप इन ऑप्शंस को समझेंगे उससे पहले एक बात और मैं आपको बता दूं, बीएफ स्किनर का नाम आप सभी ने सुना होगा। बेटा स्किनर ये कहते हैं कि मोटिवेशन जो होता है ना वो सुपर हाईवे होता है। जो मोटिवेशन है वो सुपर हाईवे होता है लर्निंग के लिए। बच्चे को जब आप सिखाएंगे और सिखाने के दौरान अगर आप लोग बच्चे को मोटिवेट भी करेंगे, बच्चे को आप सिखाएंगे और सिखाने के साथ साथ बच्चे को मोटिवेशन भी देंगे, तो बच्चा जब सीखेगा तो बड़ी तेजी से सीखेगा, इंटरेस्ट के साथ में सीखेगा। यहां पर यह मतलब बनता है किसका, हाईवे का। तो राइट आंसर हमारा क्या बनेगा, हमें बच्चों के अंदर खुद से अपने आप से सीखने के भाव जागृत करने हैं। राइट आंसर बनेगा हमारा ऑप्शन नंबर सी। चलिए प्रश्न नंबर अगला हमसे कहता है कि कौन सा यहाँ पर सत्य है लर्निंग को लेकर के। सीखना एक निष्क्रिय ग्रहणशील प्रक्रिया होती है, एकदम गलत बात कही गई है। सीखना शिक्षार्थी को पूर्व ज्ञान पर आधारित नहीं है बेटा, यह भी गलत कहा गया है। सीखना कौशलों के संचय के समान है। राइट आंसर बेटा हमारा यहाँ पर बनता है ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, सीखने को सामाजिक क्रियाएँ सुविधा देती हैं और सीखने को समाज के साथ जिसने जोड़ा उसका नाम बंडूरा होता है। डेवलपमेंट वाले टॉपिक में वाइगोत्स्की होता है। याद आया आप लोगों को? चलिए तो अगला प्रश्न हमसे ये कहता है यहाँ पर कि जल्दी से आप लोग हमें ये बता दें कि कौन सी एक महत्वपूर्ण गतिविधि बच्चों को सीखने के लिए सक्षम बनाती है। बताओ, बच्चों को सीखने के लिए कौन सी गतिविधि सक्षम बना रही है आप सबों के हिसाब से? कि सर ये वाली गतिविधि है जो कि बना रही है। सभी जवाब देंगे इस बेहतरीन से प्रश्न का। मैं चाहूँगा कि हर कोई आंसर करे, जवाब आप सभी दें, जवाब बेटा आप हर कोई दें। शाबाश, लगातार आंसर करते रहें। बच्चों को संवाद के मौके देने हैं, आपस में बातचीत के मौके देने हैं, या सिर्फ रिवॉर्ड देना है, पुरस्कार देना है कि अरे गौतम, महक, नाजिया, रजिया, चलो बेटा ऐसा करो कि ये पुरस्कार तुम्हें मिल जाएगा और ये काम कर लो। नहीं जी, सिर्फ रिवॉर्ड देना, लेक्चर देना, सिर्फ निर्देश देना, बेटा ये सब चीजें ना टेम्परेरी होती हैं, लॉन्ग टर्म के लिए चीजें नहीं होती हैं, परमानेंट लर्निंग की ओर ये चीजें लेकर नहीं जाती हैं। बच्चों को आपस में संवाद के मौके हम लोगों को उपलब्ध करवाने हैं। ये कहता है कि विकास के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। अब जो कथन सही है उस पर आपको ध्यान देना पड़ेगा। विकास जन्म से किशोरावस्था तक आगे की ओर बढ़ता है, फिर पीछे की ओर, क्या ऐसी बात है? एकदम गलत बात कही गई है। विकास हमारा जो होता है वो जन्म से नहीं बेटा, जन्म से पहले से ही शुरू हो जाता है। कब? गर्भावस्था से ही शुरू होता है। विकासात्मक परिवर्तन एक सीधी रेखा में होता है, एकदम गलत बात कही गई है। विकास तो हमारा कुछ इस तरह से स्पाइरल होता है, ठीक है, स्प्रिंग आप लोगों ने देखा है ना, ऐसे स्पाइरल हमारा विकास होता है, सर्पाकार, वृत्तानुकार हम उसे कह देते हैं। विकास जन्म से किशोरावस्था तक, एकदम गलत बात कही गई है। राइट आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर सी। विकास भिन्न व्यक्तियों में भिन्न गति से होता है। आपके विकास की गति कुछ और हो सकती है, मेरे विकास की गति कुछ और हो सकती है, है? सबके विकास की गति बेटा अलग अलग रहती है, लेकिन जो पैटर्न होता है डेवलपमेंट का वो सबका सेम होता है। प्रश्न नंबर नौ पर जब हम लोग सभी आ चुके हैं तो ये प्रश्न नंबर नौ हमें कहता है middle childhood is the period from.
आशुतोष कह रहे हैं मेरा बहुत तेज है। हाँ, ये सारे देश का विकास जो है आशुतोष, वो आप में ही आ बसा है, है ना? आप तो मोदी जी से भी तेज विकास कर देते हो मेरे ख्याल से। <laughs> अच्छा, एक बात आप लोग देखें कि अभी इलेक्शन हुए थे, आप सभी ने देखा? देखा आप सभी ने? कहां कहां पर इलेक्शन थे, कौन से राज्यों में थे? आप भी उन राज्यों से आते होंगे कोई ना कोई। अभी इलेक्शन राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और तेलंगाना। हम सभी ने पाया कि तेलंगाना में तो कांग्रेस की जीत हुई, लेकिन वहां जो पहले से सत्ता में बैठे हुए थे, जो मुख्यमंत्री थे, उनकी पार्टी जो है वो तो बुरी तरह से हार गई, है ना। लेकिन यहां पर हम लोगों ने देखा कि तीन राज्यों में, उत्तर भारत में डंका बजा बीजेपी का, बीजेपी की सरकार बन चली है, जीत गई है, हा? और अब चारों ओर एक हवा उड़ चली है, फिर से एक लहर बन पड़ी है कि बीजेपी 2024 में फिर से जीतेगी, पूर्ण बहुमत से जीतेगी। प्रधानमंत्री जी आ, अगले वर्ष फिर से लाल किले से भाषण देंगे, संबोधित करेंगे इस देश को। तो देखो, एक बात मान करके चलो, एक बात मान करके चलो आप सभी कि जब 2024 के इलेक्शन हो रहे होंगे ना, तब तक जितनी भी वैकेंसी आनी है उनमें शामिल हो जाना। 2024 के इलेक्शन के बाद इस देश में लगभग एक से दो साल तक वैकेंसीज का अकाल पड़ने वाला है। बहुत बड़ी बात आप लोगों को कह रहा हूं, 2024 के इलेक्शन तक जितनी भी भर्तियां आने वाली हैं, हर भर्ती में शामिल होना। लेकिन अगर कोई ये सोचकर बैठा है कि मैं तो 2024 के इलेक्शन के बाद में पढ़ाई लिखाई करूंगा, भर्तियों में शामिल होऊंगा, तो इस देश में 2024 के इलेक्शन होने के बाद भर्तियों का एक से दो साल तक अकाल पड़ेगा। तो अभी अपने CTET को पास कर लो, ठीक है, अभी CTET को पास कर लो। जैसे ही आप लोग CTET पास करोगे, डी ट्रिपल एस बी की वैकेंसी आनी है, यानी दिल्ली में भर्ती आनी है टीचर की।
और बेटा उस भर्ती में आप शामिल हो पाओगे। तो अब की बार ये सिर्फ 90 नंबर का ही तो खेल है, हाँ, नेगेटिव मार्किंग होती नहीं है। क्या 150 में से 90 नंबर नहीं लिए जाएंगे आप लोगों से? और अभी तो समय भी खूब सारा बचा हुआ है। हाँ, डी ट्रिपल एस बी की वैकेंसी 100% आनी है, 100% आएगी। दिल्ली में टीचर बनने का इससे बढ़िया मौका आप लोगों को मिलेगा नहीं। राइट आंसर हमारा बनता है ऑप्शन नंबर डी, 6 वर्ष से लेके 11 वर्ष। जब ये 2 से 6 वर्ष कहता है तो बेटा ये अर्ली चाइल्डहुड की बात करता है। प्रश्न नंबर 10 हमारी स्क्रीन पर आता है, तो वो ये कहता है किसी व्यक्ति को आकार देने में, कोई भी जो व्यक्ति है, ठीक है, उस व्यक्ति को आकार देने में वातावरण के घटकों की कोई भूमिका नहीं होती। एकदम गलत बात ये कही गई है, एकदम सरासर गलत बात है। वातावरण की तो बहुत बड़ी भूमिका होती है। आपका, मेरा, हम सभी का, हा? जो आधार है, जो हमारी विशेषताओं का आधार है, वो तो बेटा हमारे वंशानुक्रम से हमें मिला है। जब बात आती है आकार की, तो हमारा आकार हमें वातावरण से मिला है, और आकार देने में वातावरण के घटकों की कोई भूमिका नहीं होती है, एकदम गलत बात है। राइट आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर ए। बिल्कुल बढ़िया। प्रश्न नंबर 11 आप लोग देखते हो, ये कहता है कि एक प्रक्रिया है जिसके माध्यम से मानव शिशु समाज के सक्रिय सदस्य के रूप में निष्पादन के लिए आवश्यक कौशलों का अर्जन प्रारंभ करता है। समाज की यहां पर बात की गई है। समाज के जो नियम कायदे कानून होते हैं उनको अपनाकर उनके अनुसार कार्य गतिविधियां करना कहां पर होता है? यह होता है ऑप्शन नंबर बी, समाजीकरण में, सोशलाइजेशन में। आप जिस समाज में रहते हो, मैं जिस समाज में रहता हूं, हम सभी जिस भी समाज में रहते हैं, क्या उस समाज का हमारे ऊपर प्रभाव होता है? होता है, 100% होता है। आप कौन से राज्य में रहते हैं? अपने राज्य का नाम बताओ। जैसे मैं तो देश की राजधानी बेटा दिल्ली में रहता हूं, और दिल्ली में दिल्ली हरियाणा बॉर्डर पर मेरा गांव है, दिल्ली के साइड में।
आप सब कौन से राज्य से आते हैं? तो आपके राज्य का बेटा जो सामाजिक व्यवस्था है, जो सोशल स्ट्रक्चर है, वो आपको प्रभावित करता है? बिल्कुल करता है। राइट आंसर हमारा क्या होगा? यहां पर हमसे पूछा गया है पियाजे के अनुसार। पियाजे ने क्या कहा कि विकास को प्रभावित करता है रिइंफोर्समेंट, एकदम गलत बात है, उन्होंने नहीं कहा ऐसा। भाषा, उन्होंने भाषा को ज्यादा महत्व नहीं दिया। इमिटेशन पर भी उन्होंने ज्यादा फोकस नहीं किया। हाँ, उन्होंने ये बताया जरूर है कि फर्स्ट स्टेज में बच्चा डेफर्ड इमिटेशन करता है। Experience with physical world, option number C बिल्कुल सही होगा। वो कहते हैं कोई भी बालक हो, जब वो बालक इस दुनिया में आता है तो ये दुनिया उसके लिए नई होती है और उसके चारों ओर का जो वातावरण है वो उसका भौतिक विश्व, उसका फिजिकल वर्ल्ड होता है। और जितना ज्यादा बच्चा अपने फिजिकल वर्ल्ड के साथ इंटरेक्ट करेगा, एक्सपीरियंस लेगा, उतना बेहतर तरीके से वह सीख पाएगा। तो ऑप्शन नंबर सी हमारा इसका बिल्कुल सही बनता है। प्रश्न नंबर तेरह पर जब हम लोग पहुंचते हैं तो वो हमसे क्या कहता है कि प्री ऑपरेशनल पीरियड के बारे में आप हमें बताओ। अब बेटा प्री का मतलब क्या, देखो कभी भी आप लोगों को कोई भी प्रश्न समझ में ना आए, कोई भी टर्म आपको समझ में ना आए, जहां भी आपको दिक्कत हो रही हो, तो सबसे आसान तरीका बताता हूं, कभी भी परेशान नहीं होगे, ठीक है। जैसे ये प्री ऑपरेशन है, इसको बांट लो, प्री को तोड़ लो पहले। प्री का मतलब होता है बिफोर, यानी कि पहले। ऑपरेशन का मतलब होता है लॉजिक, जिसे हम हिंदी में कहते हैं तर्क। तो तर्क पहले, इसे हम क्या लिखेंगे, तर्क से पहले, यानी कि ये वो समय होगा जब बच्चा <coughs> सॉरी जब बच्चा तर्क नहीं कर सकता। ये वो समय है जब बच्चा तर्क नहीं कर सकता। राइट आंसर हम इसका क्या देंगे, बताओ जल्दी से। तर्क नहीं कर सकता है, हाइपोथेटिको बेटा ये तो स्टेज नंबर फोर में होता है, अमूर्त चिंतन भी स्टेज फोर में होता है। राइट आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर डी, ये स्टेज नंबर वन में होता है। चलिए आगे बढ़ेंगे। इसके बाद प्रश्न नंबर अगला हमारी स्क्रीन पर हमसे कहता है जोड़े का मिलान ठीक हुआ है। हा? हमारी जिंदगी के अंदर भी कई बार ऐसा होता है कि जोड़े अगर गलत मिला दिए जाते तो वो आपस में फिर लड़ते रहते हैं। हा? आप लोगों के जोड़े सही मिले हुए हैं या गलत मिले हुए हैं, ये सिर्फ आप जानते हो। अजय सर की क्लास खत्म होने के बाद में फिर मैसेज करते हो, अरे क्लास खत्म हो गई सर की, क्या कर रहे हो। मैं ना अभी सब्जी बना रहा हूं। हाँ, Ajay Sir की क्लास से पहले मैंने झाड़ू पोछा किया था। अरे वाह, आप तो कितने अच्छे हो, हाँ झाड़ू पोछा भी कर लेते हो, हाँ फिर तो बढ़िया है, बढ़िया, बहुत बढ़िया है ना, मेरे तो मजे हो गए। अब लड़का झूठ बोल रहा था, शादी हो गई, शादी होने के बाद में लड़की को पता चला झाड़ू पोछा तो दूर की बात है, ये अपने बर्तन भी खुद से उठा करके किचन में रखने नहीं जाता है खाना खाने के बाद में। हाँ फिर पता चलता है ओहो जोड़ा तो गलत मिल गया रे, हाँ ये जोड़ी तो गलत मिल गई। <laughs> तो देखो यहां पर ना जोड़ों का मिलान ठीक हो रखा है। कौन से जोड़े का? एक जोड़े का मिलान ठीक हुआ है, बस सिर्फ एक जोड़े का मिलान ठीक हुआ है, बाकी तीन जोड़ों का मिलान गलत हुआ है। और ऐसे ही जिंदगी में होता है, जिन जोड़ों का मिलान गलत हो जाता है, हा? वहां पर दिन रात लड़ाई झगड़े बहस बाजी, एक दूसरों पर आरोप प्रत्यारोप, मैं सही तुम गलत और पता नहीं क्या। लेकिन जहां पर जोड़ा सही मिल जाता है सब खुश होते हैं। जैसे कि अब आप लोग खुश हो कि सर जोड़ा सही मिला हुआ है ऑप्शन नंबर सी में, चलो तो हाँ अब सी ऑप्शन से सभी लोग बड़े खुश हैं। एक बहुत बड़ी बात आप लोगों को कहने जा रहा हूं, खासकर कि लड़कियों को। सभी लड़कियां अपने आप को आर्थिक तौर पर मजबूत बनाएं, खूब पढ़े लिखें, नौकरी लगें या अपना कोई व्यवसाय रोजगार काम कुछ भी आप लोग करें, लेकिन अपने आप को आर्थिक तौर पर मजबूत बनाएं। अगर आप अपनी जिंदगी को बेहतर ढंग से जीना चाहती हैं तो आपको आर्थिक तौर पर मजबूत बनना पड़ेगा। जब हम लोग अपने इतिहास को उठाकर देखते हैं तो हम लोग ये पाते हैं कि महिलाओं को भले आज़ादी ना मिली हो घर से बाहर निकलकर कुछ करने की, लेकिन आज हर महिला, हर एक लड़की जब अपने घर से निकलती है तो वो हर एक काम को कर सकती है, हर एक बड़ी से बड़ी उड़ान वो उड़ सकती है। तो बेटा अपने आप को आर्थिक तौर पर मजबूत बनाओ, सभी लड़कियां। आगे बढ़ते हैं, इसके बाद में अगला प्रश्न हमारा आता है जिसमें हम लोग देखते हैं, प्रश्न अगला हमारी स्क्रीन पर हमें कहता है कि वाइगोत्स्की की संस्कृति के अनुसार। बेटा वाइगोत्स्की को आप सब जानते हो, अपना दोस्त है वाइगोत्स्की। वाइगोत्स्की कहाँ का रहने वाला है? कहाँ का है वाइगोत्स्की? पटना का है। हाँ, ये अपने बिहार का पटना वहां का है क्या? <laughs> नहीं सर, ये तो लखनऊ का है। हा? अरे नहीं, जीन प्याजे है लखनऊ का तो। बेटा ये रशिया के रहने वाले हैं, रूस के रहने वाले हैं, अपने जो पुतिन साहब हैं उनके देश के रहने वाले हैं। तो इन्होंने व्यक्तिगत वाक की बात कही है, बिल्कुल कही है।
इन्होंने प्राइवेट स्पीच की बात कही है। प्राइवेट स्पीच का मतलब क्या होता है? प्राइवेट स्पीच से इनका मतलब है जिसमें बच्चा बड़बड़ाता रहता है, जिसमें बच्चा खुद से बोल बोल करके बातें करता है। अब जैसे कि मैं यहाँ पर स्टूडियो में खड़ा हुआ हूँ और बड़बड़ाए जा रहा हूँ। CTET वालों के लिए सुबह 11 बजे जो मैं लाइव क्लास लेकर आता हूँ, उस क्लास में इन सभी बच्चों को नोट्स देने की भी मेरी ज़िम्मेदारी बनती है। PDF इनको तो मैं देता ही हूँ बीच बीच में, रोजाना नहीं देता हूँ, कभी कभी PDF देता हूँ। डेली PDF इनको दे दिया करूँगा और सारे सब्जेक्ट के नहीं तो कम से कम पेडागोजी के नोट्स तो इनको मैं दे ही दूँ। हाँ, शेयर करूंगा नोट्स आज का क्लास खत्म होने के बाद में देने चाहिए। अब मैं अपने आप से ही ऐसे बड़बड़ किए जा रहा हूं। अब कोई भी व्यक्ति बाहर से आता है, वो स्टूडियो का दरवाजा खोलता है और आकर देखता है, ये Ajay Sir पागल हो गया है क्या, ये Ajay Sir पागल है, पगला गया है। आ, मैं क्लास से बाहर जाऊंगा, स्टूडियो से बाहर जाऊंगा, इतने में जाकर देखूंगा पूरे ऑफिस में ये बात उड़ चली है, Ajay Sir जो है वो अकेले में खड़े होकर के बड़बड़ाते हैं, शायद Ajay Sir के अंदर कोई भूत प्रेत आत्मा जिन आदि कुछ सर में आ गया है। आ? मैं स्टूडियो से बाहर निकलूं, सभी मुझसे दूर भाग रहे हैं। आ? क्या छुआछूत है? नहीं बेटा, सब लोगों को ये हो चला Ajay Sir में भूत आ गए हैं। <laughs> वो आशुतोष कह रहे हैं कि Ajay Sir में चुड़ैल आ गई है। हा? अरे मरवाओगे क्या मुझे? हा? किसी चुड़ैल में फंसवा करके धुनाई करवाओगे तुम लोग मेरी? हा? <laughs> तो बेटा ये अपने आप से जब हम लोग है ना खुद से बोल बोल कर बातें करते हैं, बड़बड़ाते हैं, तो ये क्या होता है? इसको ना वाइगोत्स्की कहता है कि ये बच्चे के लिए सही होता है, इससे बच्चे का मेंटल डेवलपमेंट होता है, बच्चा खुद को एक डायरेक्शन देता है, बच्चा एक गोल पर, एक लक्ष्य पर खुद से बोल बोल कर बातें करता है। राइट आंसर इसका हमारा होता है, जो कि आप लोगों ने ऑप्शन नंबर डी दिया यहां पर, कि बच्चा अपने आप को एक निर्देश देता है। आप लोग खुद से बोल बोल कर बातें करते हो, ईमानदारी से बताना, कौन कौन ऐसा है जो खुद से बोल बोल कर बातें करता है? देखो मैं तो करता हूं, आज भी करता है, मुझे अच्छा लगता है खुद से बोलकर बातें करना। नहीं सर, हम तो मन ही मन खुद से बातें करते हैं, है ना, मन ही मन करते हैं। तो जो मन ही मन हम खुद से बातें करते हैं उसको इनर स्पीच कहा जाता है। प्रश्न अगला हमारी स्क्रीन पर हमसे ये कहता है कि वाइगोत्स्की के अनुसार सीखने को पृथक नहीं किया जा सकता। हाँ बेटा, सीखने को पृथक नहीं किया जा सकता, can not be separated from, ध्यान से देखें, सोशल कॉन्टेक्स्ट से। और सोशल कॉन्टेक्स्ट की बात कौन साहब कहते हैं? वाइगोत्स्की जी कहते हैं।
ऑप्शन नंबर बी सही होगा। वाइगोत्स्की से याद आया, पेपर में जेड पी डी की फुल फॉर्म वह आपसे पूछेगा। चलो जल्दी से मुझे कमेंट करके बताओ what is the full form of Z P D. और मैं एक और बात यहां पर देख रहा हूं कि बेटा देखो, आज लाइक में कंजूसी आपने बहुत करके रखी है। एक बार सभी एक साथ लाइक वाले बटन पे दबा दो बटन, है? सभी ने लाइक कर दिया क्लास को? हर किसी ने? नहीं, कुछ बच्चे अभी भी बाकी हैं। मैं देख रहा हूं लाइक वाला बटन अभी भी काफी नीचे है। सभी एक साथ में लाइक करेंगे, देखो बहुत बढ़िया, यानी काफी ऊपर गया, अभी भी कुछ रह गए हैं। चलो सर हमने भी कर दिया। आइए अब बेटा हमारे सामने बात आती है कि प्रगतिशील शिक्षा को लेकर के। प्रगति का मतलब क्या होता है? जब हम पहले से बेहतर होते हैं। तो शिक्षक का पूर्ण नियंत्रण यहां नहीं होता है, ऑटोक्रेटिक डिक्टेटोरियल यहां पर चीजें नहीं होती हैं, लोकतांत्रिक व्यवस्था होती है, बिल्कुल होती है, और बच्चे जो होते हैं वो खुद से अपने आप से यहां पर कार्यों को, गतिविधियों को कर रहे होते हैं, सीख रहे होते हैं, बेहतर हो रहे होते हैं। आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर बी, जो कि एकदम सही है। प्रश्न अगला हमसे ये कहता है कि भाषिक बुद्धि वाले व्यक्ति को दर्शाता है। अब लिंग्विस्टिक इंटेलिजेंस आप यहीं से क्लियर कर लो कि भाषिक बुद्धि जो भाषा संबंधी है, स्वर, राग, सुर, क्या ये भाषा संबंधी है? नहीं जी नहीं। तो इसमें क्या आएगा? ये तो गाने बजाने से संबंधित है ना, ये तो म्यूजिक वाली बुद्धि बनी हुई है, हा? ये तो म्यूजिक वाली बुद्धि बनी हुई है, ये तो गाने बजाने की बुद्धि है। आंसर क्या करेंगे हम इसका, सभी बताएं जल्दी से। भाषा की समझ आपको जहां पर होती है, शब्दों के अर्थों की, है ना, ऑप्शन नंबर बी एकदम सही बनता है। प्रश्न नंबर बेटा अगला हमारी स्क्रीन पर कहता है कि लैंग्वेज डैश थॉट प्रोसेसेस, भाषा विचार प्रक्रिया डैश। यहां पर आप लोगों को मैं एक बात क्लियर कर देता हूं, जब बात आएगी जीन पियाजे की तो आपको हमेशा जवाब देना है। वो कहते हैं कि पहले थॉट आते हैं, उनके बाद में लैंग्वेज आती है, ठीक है। जब बात आती है वाइगोत्स्की की, तो वाइगोत्स्की कहते हैं कि दोनों स्वतंत्र होते हैं, थॉट और लैंग्वेज दोनों स्वतंत्र होते हैं, लेकिन लेकिन जो लैंग्वेज है, जो भाषा है, वो हमारी थॉट प्रोसेस को, चिंतन प्रक्रिया को बेहतर बनाती है, तो प्रभावित करती है। ऑप्शन नंबर डी सही होगा।
प्रश्न अगला हमसे ये कहता है कि कक्षा आठ की पाठ्य पुस्तक में, कक्षा आठ की पाठ्य पुस्तक है ये, शिक्षिका एवं घरेलू काम करने वाली के रूप में महिला। मैं आप सभी लड़कियों को यहाँ पर ध्यान दिलाना चाहूँगा, इस प्रश्न की ओर ध्यान से देखें, ध्यान से देखें। क्या महिलाएँ सिर्फ शिक्षिका हो सकती हैं, सिर्फ घरेलू काम करने वाली हो सकती हैं? नहीं। और जबकि डॉक्टर एवं पायलट के रूप में पुरुष, क्यों लड़के घरेलू काम करने वाले नहीं हो सकते हैं? बिल्कुल हो सकते हैं। मतलब लड़कों को जबरदस्ती डॉक्टर और पायलट बनाते हैं, है ना? हाँ, ये लड़के डॉक्टर और पायलट बनना नहीं चाहते, ये लड़कियाँ जबरदस्ती इनको डॉक्टर बना रही हैं, इनको जबरदस्ती पायलट बना रही हैं, है ना, जबरदस्ती इनको इंजीनियर बना देती हैं। <laughs> क्या जवाब होना चाहिए इस प्रश्न का, सभी बताएँ। बेटा हमारा जो सोशल स्ट्रक्चर है ना वो ऐसा है, उसके तहत रोल तय कर दिए जाते हैं, आइडेंटिटी फिक्स कर दी गई है। जबकि महिला हो या पुरुष हो, वो दोनों हर तरह के कार्य कर सकते हैं, हर तरह के गतिविधियों के अंदर उनको शामिल होना चाहिए। ये जो बांट दिया गया है ना काम, रोल, ये सब कुछ, ये नहीं होना चाहिए। आप सरकारी नौकरी लगते हैं तो आप ना जाने कितने ही बेरोजगार लोगों की मोहब्बत को उड़ा ले जाते हैं, है ना। अब आप देखेंगे कि बिहार में ऐसा हुआ कि जो सरकारी शिक्षक बना उसको अगवा कर लिया गया, उसको किडनैप कर लिया गया और जबरदस्ती उसकी शादी करवा दी गई। देखो कैसा माहौल हो चुका है इस देश के अंदर कि जो टीचर है उनको किडनैप कर लिया जाता है और जबरदस्ती लड़की से शादी करवा दी जाती है। क्यों? सरकारी लड़का चाहिए और ऊपर से टीचर बन पड़ा है, कौन छोड़ने वाला है? अब देख लो आप इस देश के कैसे हालात हो चुके हैं। ये बिहार की घटना पूरे देश ने देखा इसको। बच के रहो भाई। आगे बढ़ते हैं। राइट आंसर इस क्वेश्चन का क्या होना चाहिए? शिक्षार्थियों में बहुत विभिन्नताएँ होती हैं। हा? हेमराज कह रहे हैं बच के रहना है। हाँ बेटा बच के रहना, कल को कोई आपको ना किडनैप कर ले। शिखा कह रही है सर आप बचे रहना। बेटा मैं इस <laughs> प्रोसेस में फंसने वाला नहीं हूं। मैं अपने स्टूडियो से ही क्लास लेता हूं, ठीक है, अपने स्टूडियो से क्लास लेता हूं ताकि कोई अगवा ना करे। बस हम बच के रहने का प्रयास तो करते हैं। अब किसी दिन अगर किसी ने उठा ही लिया, हा, तो हम कह देंगे कि भाई साहब देखो हम हाथ जोड़ रहे हैं, हमें पहले जो है क्लास लेने दो, एक कैमरे की व्यवस्था करो हमारे लिए, बोर्ड नहीं भी होगा तो चलेगा, ठीक है, मैं बोल बोल कर के ही पढ़ा दूंगा अपने बच्चों को, माइक दे देना बस मुझे, बस एक कैमरे की व्यवस्था कर दो मेरे सामने, पहले मुझे क्लास लेने दो, मुझे पढ़ाने दो। <laughs> चलिए आइए, राइट आंसर बेटा इसका क्या होना चाहिए? ये कहता है कि संज्ञानात्मक क्षमताओं और सीखने के स्तरों पर आधारित भिन्नताएं बिल्कुल होती हैं बच्चों के अंदर। राइट आंसर बेटा इसका ऑप्शन नंबर डी बनेगा। प्रश्न अगला हमारा हमसे क्या कहता है कि assessment by only paper pencil test, केवल कागज पेंसिल जांचों द्वारा आकलन, स्कल आकलन को बढ़ावा देता है, आकलन को सीमित करता है। बेटा right answer option number B, आकलन को सीमित करता है। माध्यमिक विद्यालय की बात की गई, शिक्षिका के पास एक बधिर बच्चा है। अब ये शिक्षिका कोई और नहीं, ये शिक्षिका साजिया है, मोनिका है, सोनिका है, पूजा है, खुशबू है, ज्योति है, है? फूला है, रविता है, प्रिया है, ये सभी हैं, अफीफा है। और इनकी क्लास के अंदर इनके पास एक ये बच्चा जो कि बधिर है। तो आप क्या करेंगे ऐसे में, क्या करेंगे? देखिए ध्यान से, बच्चे को डांट फटकार कर उसे अलग बैठने के लिए कह दोगे हैं, ताकि वह बधिर केंद्र में प्रवेश ले ले। नहीं बेटा, आप उस बच्चे के लिए व्यवस्था करोगे जिससे कि वो बच्चा भी सीख पाए, वो बच्चा भी बेहतर हो पाए। राइट आंसर हमारा इसका बनेगा option number B, expressions, facial expressions के माध्यम से। वंचित वर्ग की यहां पर बात कर दी गई है। आवश्यकताओं को प्रभावपूर्ण तरीके से पूरा कर सकता है। कैसे? कक्षा कक्ष में अलग स्थान पर बैठा करके, हाँ, मेलजोल ना करें। यहां पर एक बच्चे का नाम भूत जी भी है। अरे भूत जी <laughs> कहां रहते हो आप? मतलब गजब है, इस क्लास के अंदर कभी भगत सिंह जी आते हैं, कभी झांसी की रानी आती है, कभी भूत आते हैं, कभी कोई आता है, कभी कोई आता है। मतलब सारे के सारे महान लोग, देवी देवता, राक्षस, सब इसी कक्षा में इकट्ठे हो रखे हैं। धन्य हुई मेरी क्लास।
जहां पर ये सब लोग इकट्ठे हैं। बेटा हम लोगों की जो जिम्मेदारी बनती है शिक्षक के तौर पर, वो बनती है कि प्रत्येक बच्चे की आवश्यकता के अनुसार अपने शिक्षण कौशल को हम बेहतर बनाएं, और जहां भी जिस भी बच्चे को दिक्कत आ रही है वहां पर उस बच्चे का साथ दें। आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर ए। प्रश्न अगला हमारी स्क्रीन पर आता है जिसमें आप सभी पाते हैं कि लर्निंग डिसेबिलिटी की बात की गई है। ये तो हर कोई बता देगा, लेकिन मैं देख पा रहा हूं कुछ बच्चे यहां भी गलती कर रहे हैं। हमेशा याद रखना, ये वो बच्चे होते हैं जो कुछ क्षेत्रों में सीखने से संघर्ष करते हैं, जिसको डिसलेक्सिया है बेटा वो रीडिंग में दिक्कत आती है, डिसग्राफिया है लिखने में दिक्कत आती है, डिसकैलकुलिया है कैलकुलेशन में दिक्कत आती है। लेकिन सभी ने आज मैं देख रहा हूं कमेंट नहीं किया है। कौन सा कमेंट? अपना सबका favourite CDP by CDP by Ajay sir. चलिए सभी एक बार कमेंट करें बेटा एक साथ। सभी ने कर दिया पक्का? नहीं, अभी कुछ रहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं इसके बाद। प्रश्न अगला हमसे ये कहता है कि क्रिएटिविटी को लेकर के आपको बताना है। हमेशा याद रखो, हमें यह कहना है बच्चों को कि देखो जो प्रॉब्लम है ना, उस प्रॉब्लम के अनेकों समाधान खोजो। समस्या एक है लेकिन उसके समाधान अलग अलग बहुत सारे निकाल कर लेकर के आओ। रटवाना नहीं है हम लोगों को, बच्चे को मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस की ओर लेकर नहीं जाना है, डिफरेंट सॉल्यूशंस बच्चों से निकलवाने होते हैं। ऑप्शन नंबर बी इसका हमारा एकदम से सही होगा। प्रश्न नंबर बेटा 27 पर जब हम लोग आते हैं ना, बहुत बढ़िया प्रश्न हमें यह दिया गया है। विशेष आवश्यकता वाले बच्चों से, विशेष आवश्यकता वाले बच्चों से व्यवहार करने के लिए निम्नलिखित दार्शनिक दृष्टिकोण में से किसका अनुसरण किया जाना चाहिए? उन्हें समावेशी शिक्षा का और नियमित विद्यालयों में अध्ययन करने का अधिकार प्राप्त है। हर एक बच्चे को समावेशी शिक्षा के तहत हम लोग सामान्य बच्चों के साथ ही बैठाकर शिक्षा देंगे, कोई रोक नहीं सकता। याद रखना, स्कूल, उसके बाद क्लासरूम, बेटा क्लासरूम के बाद में फिर बात आती है टीचर की, सिलेबस की, सब कुछ सभी बच्चों के लिए सेम रहेगा।
सब कुछ सेम रहेगा, किसी के साथ कोई भेदभाव नहीं होगा। ऑप्शन नंबर हमारा यहां पर ए बिल्कुल सही होगा। अच्छा, अभी हमारे प्रधानमंत्री कौन है, सभी बताना जरा एक बार जल्दी से। 2024 में, चलो सभी जानते हैं, लेकिन जब 2009 में आरटीई एक्ट बनके तैयार हुआ तब हमारे देश के प्रधानमंत्री कौन थे? एक और पॉइंट मुझे बताना, सन 2000 में जब एसएसए आया तब हमारे प्रधानमंत्री कौन थे? बताना जरा एक बार, याद है या नहीं आप लोगों को सब चीजें? अभी मोदी जी हैं, 2009 में मनमोहन सिंह जी थे, और 2000 में जब एसएसए आया था तब कौन थे? तब थे अटल बिहारी जी, है ना। चलिए अगला प्रश्न हमारी स्क्रीन पर आता है, जिसमें हम लोग पाते हैं कि लर्नर सेंटर्ड अप्रोच का आप लोगों से जिक्र किया गया है। हमारी जो शिक्षा व्यवस्था है बेटा, उस शिक्षा व्यवस्था का जो केंद्र बिंदु है वो केंद्र बिंदु हमारे लिए कौन रहेगा? हमारे लिए बच्चा होगा। जो भी एक्टिविटी होगी, जो भी गतिविधि होगी, वो सब बच्चे के लिए, बच्चे के अनुसार ही होगी। तो आंसर हमारा बनता है ऑप्शन नंबर बी। बच्चों की पहल होती है, बच्चों को महत्व दिया जाता है। प्रश्न नंबर उनतीसवां हमसे कहता है कि आप लोगों को बच्चों को सिखाना है और सीखने के लिए प्रमुख क्या है? रटवाना नहीं, अनुबंध, कंडीशनिंग, अनुकरण नहीं बेटा, अर्थ निर्माण, बच्चा खुद से मीनिंग मेकिंग प्रोसेस के तहत सीखे। लेकिन मैं देख पा रहा हूं कि लाइक बहुत कम है। चलो सभी एक साथ लाइक कर देते हैं, सभी एक साथ लाइक कर दें एक बार क्लास को। सभी ने कर दिया लाइक? चलिए वेरी गुड बेटा। एक बार सभी कमेंट में लिख देंगे cdp by Ajay sir. चलो सभी लिखते हैं एक साथ cdp by Ajay sir. और हमारी ये जो क्लास है इसका टाइम होता है 11 बजे, रोजाना 11 बजे यहीं पर लाइव आया करो, यहीं पर सभी के सभी, ठीक है। प्रश्न अगला हमसे क्या कहता है, ध्यान से देखो। पियाजे और वाइगोत्स्की एक रचनात्मक कक्षा में अधिगम कैसे करवाते हैं, ध्यान से देखो। मैंने ईवीएस के हिंदी में नोट्स दिए थे और सीडीपी के लिए और पेडागोजी के लिए भी हिंदी में नोट्स दिए थे इस टेलीग्राम चैनल पर। अगर किसी ने डाउनलोड नहीं किए हैं तो डाउनलोड कर लो। बेटा पियाजे और वाइगोत्स्की दोनों रचनात्मकता की बात करते हैं। इन दोनों का यह कहना होता है कि जो ये दुनिया है, ये दुनिया बच्चे के लिए नई है और नई दुनिया में बच्चा सक्रिय रूप से सीखता है। उन्होंने पुनर्बलन की बात नहीं कही है।
इन्होंने निष्क्रियता की बात नहीं कही, उद्दीपक अनुक्रिया की बात ये नहीं कहते हैं, ये बात कहते हैं ऑप्शन नंबर बी की। मैं आप लोगों से कुछ प्रश्न करूंगा, सभी मुझे जल्दी से जवाब देते जाना। सबसे पहला प्रश्न, पियाजे ने कौन सी थ्योरी दी है? दूसरा प्रश्न, वाइगोत्स्की ने कौन सी थ्योरी दी है? तीसरा प्रश्न, गार्डनर ने कौन सी थ्योरी दी है? चौथा प्रश्न, ब्रूनर ने कितनी स्टेज दी है? चौथा प्रश्न, एरिक्सन ने कितनी स्टेज दी है? अगला प्रश्न, थॉर्नडाइक ने किस पर प्रयोग किया? जल्दी से बताओ, फास्ट आंसर करो। पावलोव ने किस पर प्रयोग किया? एकदम छोटे छोटे प्रश्न टू द पॉइंट आप लोगों से पूछ रहा हूं, सभी जवाब करते चले। अभी टेलीग्राम पर जाओ सभी के सभी और टेलीग्राम पे सर्च करो अजय सिंह खर्ब और इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना, यहीं से आपको सभी लिंक मिलते हैं क्लासेस के, भूलना मत कोई भी, और यहीं से आपको नोट्स मिलेंगे।